नमस्ते बच्चों, इस वीडियो में हम एक अनौपचारिक चिट्ठी लिखना सीखेंगे। गैफी आज बहुत खुश है क्योंकि उसे आज एक चित्र में रंग भरने का होमवर्क मिला है। जैसे ही गैफी ने अपना रंगों का डब्बा निकाला तो देखा कि सभी रंग उदास हैं और उसके चित्र में रंग नहीं भरना चाहते। गैफी ने जब रंगों से पूछा तो रंगों ने मिलकर उसे एक चिट्ठी दे दी। हरा रंग, मैं नाराज़ हूँ क्योंकि तुम्हें मेरा नाम भी नहीं पता है। तुम मुझे हमेशा पीला बुलाती हो, लेकिन मेरा नाम हरा है। गुलाबी रंग,
गैफी, तुम्हें लगता है कि मैं लड़कियों का रंग हूँ, इसलिए तुम मेरा इस्तेमाल बस लड़कियों के चित्र में रंग भरने के लिए करती हो।
लाल रंग, तुम मेरा इस्तेमाल बहुत कम करती हो। नीला रंग, तुमने नदी के पानी को रंगने के लिए काले रंग का इस्तेमाल किया था, जबकि वो तो नीले रंग की है। तुमने मेरी जगह दूसरे रंग का इस्तेमाल क्यों किया? इसीलिए मैं तुमसे नाराज़ हूँ। पीला रंग, तुम मेरा इस्तेमाल हर जगह करती हो। सेब लाल रंग का होता है, पर तुमने उसमें पीला रंग भर दिया। सफ़ेद रंग, तुमने मुझे काफ़ी दिनों से देखा ही नहीं है। आखिरी बार तुमने मेरा इस्तेमाल तीन महीने पहले किया था। काला।
तुम मेरा इस्तेमाल बहुत ज़्यादा करती हो। तुमने मुझे बहुत कम कर दिया है।
गैफी अपने रंगों को मनाने के लिए भी एक चिट्ठी लिखती है।
मेरे प्यारे रंगों, मुझे पता है कि तुम सब मुझसे नाराज़ हो और मेरे चित्र में रंग नहीं भरना चाहते। मैं आज से तुम सभी का सही से इस्तेमाल करूँगी और सारे रंगों के नाम अच्छे से याद भी करूँगी। मुझे उम्मीद है कि तुम सभी मुझे माफ़ कर दोगे और मेरे चित्र को अपने रंगों से सुंदर बना दोगे। तुम्हारी सबसे अच्छी दोस्त, गैफी।
बच्चों, आपको ये कहानी सुनकर मज़ा आया? आप भी अपने रंगों के लिए एक चिट्ठी लिखें और उसे अपने दोस्तों और परिवार के साथ साझा करें।